नमस्कार आप देखरें इंडिया खवर लाइव आपके साथ मैं अनुवरे शर्मा खवरार है गुझराद के नर्मदा जली से गरुडेशर तहषिल के बागड़िया जाओ में कुझराद के पूर्व मुख्यमन्त्री सुरेश भाई महता ने किसानों से मुलाकात के दोराल सुरेश भाई महता ने लोगों के भिविन मुद्दों को विस सुना पूर्व मुख्यमंत्री सुरेश भाई मेता 21 सक्टूबर 1995 से 19 सेतंबर 1996 तक लगभग 11 महिने के लिए गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री रहे थे उन्होंने 2007 के गुजरात विधानसवा चुनाव से ठीक पहले 8 दिसंबर 2007 को भारती जंदा पार्टी छोड़ दी थी साल 2012 में महिता ने अपनी राजनीती की पारी की फिर से शुरुवात करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री केशु भाई पटेल द्वारा इस्थापित गुजरात परिवार पार्टी में शामिल हो गए उन्होंने फरवरी 2014 में पार्टी का बीजेपी में विलन का विरोध भी किया था और पार्टी से इस्तिफा भी दे दिया था विस्थापित की सानों जो लारी गल्ला चलाकर अपनी राजीवी का चलाती है उन्हें संबोधित करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि कोई भी लड़ाई लड़ने के लिए सभी लोगों को एक साथ होना बेहत जरूरी है सफलता का पहला भाग एकता ही होती है महता ने इस दौरान अपना पूरो समर्थन ग्रामिन आदिवासियों को भी दिया उन्होंने सरकार को चितावनी देते हुए कहा कि विस्थापितों की समस्याओं को जल्द से जल्द सुल जाया जाए हमारे समवादाता गौतम ग्यास ने इस मोखे पर गुजरात के भूतपूर मुखे मंत्री सुरेश भाई महता से आमने सामने की बाच्चीत करून का पक्ष जाला आने वाले वक्त में देखना होगा राजमीति में फिर से सुरेश महता इस मुद्टे को उठाकर फ्रेंट फुट पर नई पारी खेलते हैं या नहीं इंडिया के वर लाइफ के लिए गुजरात में बदा से गौतम ग्यास की रिपूर्ट आज हम इस जगा पर खरे हैं जहां पर यहां के स्थारिक लोग तो है वो धंदा करके अपनी रोजगारी बुजा रहे थे लेकिन प्रसासरत अंतर द्वारा उसको पिछले कई महिनों से यहां से दूर किया गया है आज यही श्रेस भारत बावन की मुलाकार लेने के लिए हमारे गुजरत राचे के भुटपुरो मुख्य मजरी से श्रूरेस पई मेता साब आए आए हम उनसे कुछ बाच्छित करेंगे देखिए यही जगह है जहां पे गौवनेट ने परमीशन दी थी कमिटमेंट दे के परमीशन दी थी कि यहां हम लारी गलावालों को परमीट करेंगे और बाद में गौवनेट ने यूटन ले लिया और लारी गलावालों को यहां से निका दी यही पर जगह भी, वहां यह लोग, शोटे-शोटे लोग, अपसे आजीवी का अंद करे रहे हैं, और आजी यही से इन लोगों को निकाल के इसे जो बड़ी इमारत है खड़ी है, it is at the cost of the आजीवासी culture, which is not bearable, and that's why I have come here to collect this. सर, गुजरा सरकार ने दावा किया था, कि केवणया कॉलोरी में विस्वा की सबसे उसी प्रतिमा स्टेच्चो अग यूटि का निर्मन होगा, तो यहां पर स्थानिक लोगों को रोजगारी मिलेगी, लेकिन यहां पर सरकार द्वारा स्थानिक लोगों की रोजगारी चीनी रिवर्स भी आज नहीं होता है, और अधिवसी अपनी अजिवीकन नहीं लेपा रही है, लेकिन सर्दा साहिब के स्टेच्चू के बहाने से, यहां आनन्द प्रमुत की और जगाये खड़ी कर देना, हेलिकॉक्टर से इतनी जिल्दी से वो एन्वार्मेंट को डिस्टब क प्रमुत करना, बढ़ सब दिश्टब हो जाया, जहां से अधिवसी नहीं आज मुझे बताया कि यहां जोग भी जलमत नहीं है और गाय भी जलमत नहीं है, तो अधिवसी भी नहीं है, इतना जब जस्ती इतनी जो जुर्मी जो जुर्मी दोर्मी can never be torunated in India. तो यह थी हमारे गुजर राजे के भूत परो मुख्यमंद्री सी सुरेजबाय मेहता साहब जीनों ने कहा है कि सरकार दोरा यहां पर जो भी नीती अपनाई जाती है वो नीती गलत है और उनों ने यहां पर गरिब आडिवासी और विस्तापिती को वचन दिया है कि हमारी और से आपको जो भी सही बन पड़ेगी वो हम आपको पूरे-पूरे मदर करेंगे इंडिया खबर लाई उसे में गौतम व्यास गुजरात नर्मदा